और नमस्कार गाइज वेलकम वेलकम आप देख रहे हैं टेक्निकल आनलेसिस कोर्स टेलीग्राम इन यूटीब चैनल गाइज हमारा और हमारे यूटीब चैनल पर चल रहा है तोड़ा सा स्लो चल रहा है निफ्टी प्रेडिक्शन फॉर्ट टुमॉरो फिर जैसा कि मैंने कहा कि एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को जरूर मिलेगी और वही हुआ अब मैरे सन 2014 के डेटा में भी इक पर बताया आप को सन 2019 के भी डेटा में आपनों को बताया है सेकेंडरी अभी आज का दिन थोड़ा सा आप लोगों को देखके रहाओ क्लोजिंग लेवल पर अ मैंने कहा था स्टॉपलस लगा के रखना पहले ही होता सभी नहीं लगाया तो खा जाएगा तो वही हुआ देखने को मिला और आज की दिन हमने जीरो बहुत ही बढ़िया जीरो हीरो किया है एक टेलीग्राम मैंने टेलीग्राम पर देदिया था सब्सक्राइब चलने से पह करने से पहले इसके अंदर बता लिया था कि इस लेवर पर खरीदारी करनी है यह रेखी 22,200 की कॉल ऑप्शन तक्रीमन समय था साड़े जस बजे का और 24 रुपे पर खरीदारी करनी थी और वह प्रीमियम देखें मैंने टार्गेट देता 28 रुपे और 55 रुपे का टार्गे और तक्रीबन 78 तो 80 85 तक के टार्गेट देखने को मिले थे यह स्क्रींशॉट कर दिया है कल के दिन कैसा प्ले करेंगी यह भी नोट करना जरूरी है कल क्योंकि इसकी एक्सपारी जिस दिन जिस और जिस प्रोड़क्त की एक्सपारी होती है शायद वह चीज काम नहीं कर र कि ठीक है बात करते हैं निफिटी कि लगता है को निफिटी सिंपल में शचाट को शोटा कर रहता है यहां पर मुझे इक सिंपल सी सी चीज ने लगा घृव लूग को लग लगाने की जरूर थी सिंपलें बहुत जादसी पले मारकेट बच्चों की तरह आने मारकेटर आप आज वही चीज अचानक से देखने को मिली कि मैंने जो 22,800 का जो लेवल भूना था कि रिटर्स्ट होना ही चाहिए और 750 का लेवल ट्रेस्ट होना चाहिए तो यहां पर 875 तक निफ्टीन एक ड्रग डाउन कर दिया मतलब सीरह 23,000 का एक सो का सीदे 22,800 तक ड्रग डाउन कर दिया बिलकुरी नीचे जोड़दार गिरावट देखने को मिली है इसके पीछे की वज़ा यह भी बैंकिंग सेक्टर में कहीं न कहीं प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है आज बज़ा जब फिंसर्वा में अखरी पर लास्ट मि तोरों से बिलकुल 154-155 तो मैंने आप लोगों को 151470 रुपय करने वलता है 1460 रुपय का लेवल जब रिकमेंडेशन करा था वजाए हज़ए बैंक का और बजाट फैनांसर पी तक रिवन प्रॉफिट दिखाई देखाई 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 ना आजाए अब लोट कर लेना रिकवस करता हूं जब तक रीटेस्टिंग लेवल पर ना आ जाए किसी प्रकार की कोई प्रिमिशन मना कर दिये मैंने कोई Btst रेकमेंडेशन नहीं करा है आज के दिन मैने पहली बात किसी प्रकार को कि आजए अच की दिन अम्रीकन अब जब तक मैर्केट में एक सेटप ना वाने की कोई कंडिशन नहीं बती तो देखो पहली चीज वन डेचाट पर बाइंक सिगनल है मेरे पास आप लोगों को लिखना निफ्टी वन डेचाट तो यह री टेस्टिंग लेवल तक आ सकता है मतलब 22,800 और तक्रीवन जाना से जाना मैक्सिम जो सेलोंग नेखने को बसका 22,680 का लेवल बन सकता है इस हफ़ते के अंत्र तक मैं यदि इन दो लेवल के आसपास मिले तो नोट कर लीजिए सबसे पहली चीज आप लोगों को इ या फिर सीधा 13 वाले कॉंट्रेक्स बाइक करने कॉल ऑप्शिन के नोट कर लीजिएगा रिक्वेस्स करता हो क्योंकि वह कॉंट्रेक्स होंगे 23,100 बड़ा दिस्टंस निकल के आएगा 600 तो यहां पर जो मुमेंट है जाएगी तकरीबन यहां पर देख लेते हैं तकरीबन पर और 22,673 के लेवन पर निचले इस तरों पर खरिदारी करनी है नोट कर लीजिएगा मैं आज पास की कोई खरिदारी करनी की सला नहीं दूंगा आज कल की बात नहीं कर रहा हूं मैं सिदह चुनाओं के बाद का जो इंपक्त आएगा वह बढ़िया तेजी आपनों को बहुत जारा अच्छा शार्प दिखने पर सकता है इसके लिए बाया ने की स्ट्रेड़ी याद रखनी है बैंक निफ्टी में क्या करना चाहिए बैंक निफ्टी ऑल्ल टाइम हाई लगाया नहीं है यह बड़ी थोड़ी चिंता का सबक बन चुका है नोट कल दिए बैंक सब्सक्राइब नहीं लगाया बंडे चाट पर हंड्रेट पसेंट बाइंक सिगनल है वाट उपर इस तरह से प्रॉफट वकिंग फाइनली दिखाई धरी है अल्टाइम हाई से थोड़ असा बच गया आज यह सामय तो चरन इस परश बच गया आज के लिए खीक है बट एक इसका मतलब यह है कि एक बार यह भी थोड़ा सा डाउन साइड परफॉर्मस कर सकता है तो कितना आना चाहिए बैसिकली जादे का मैं रिकमेंडिशन जादा नहीं कर सकता फॉर्टी नाइन थाउजन या फिर फॉर्टी एट थाउजन एट हंडड़न फिफ्टी इट यह दो लेवल बन सकते हैं जिनमें एक बार थोड़ा सा दीचे आ सकता है इस लेवल के आसपास मिले ता विल्कुल सेम कंडिशन कॉल उप्शन खरीदने हैं कौन से कॉंट्रैक खरीद हो या फिर सीधा आप 12 तारीक के कौौंट्रेक्स करिदने कों से वाले क्रिजारी करनी है चाहिए 50000000 जीहां 7500-0500 चाहिए लॉन्ग पोदिशन के स्ट्रेजिय के साथ क्वा करोगे अच्पास के कौंट्रेक्स में ज़्यादा काम करोगे त्रेडिंघू के चक्क्र मगर अब आपको जब पता है कि बीजेपी की सरकार बन रही है और वोटिंग परसेंटेज का आप कोई मीनिंग बनेगा नहीं सेकेंडरी कोई चोटा मुठा डेटा आएगा उसका भी कोई मीनिंग नहीं बनेगा ख़ली की प्रॉफिट बॉकिंग आ जाए निचले सतरों सिर् सब्सक्राइब करने का सबसे बड़िया मौका मन रहा है गोल्डन ऑपर्चुनिटी यह गाइस गोल्डन ऑपर्चुनिटी छोड़दा मात पहली मना करना हो ना पिर बोलोगे राकेट जियार बताया नहीं थाया रहा है कि सं 2014 में भी यही डिटा देखने को मिला कि पहले एक बार करेक्शन लेता है चोटा मता उननीस में भी डेटा देखने को मिला कल मैं आपको वीडियो में बताने हैं यह बात देखने के बाद में अपके दिमागों को बत्ती नहीं जल रही है अरे मार्केट साइडवेस हो सकता है प्रीम डीके हो सकते करेंट वाले तो करने की इच्छा भी हो तो quantity बिल्कुल काम मतलब strictly काम करना है इस हपते में स्थिक्विश्टि और कम से कम ट्रेडिंग प्राइडिंग के तरफ नेक्स्ट अभी करना करना है ठोड़ा से लॉंग करना है कुछ रिएख सकते जटे संसे क्मार्वाइब। बंद करके चुप-्चुप बैठे रहे। जल्दी बाजी मत करने उसे हमको सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना है और मैंने आज एक्सपाइरी प्ले कर ली है कि पहले पेजी आगई मॉर्निंग में फिर साइडवेज भी आगया पर जोड़ दाव सेलें गए अब यह बता रहा है कि करेंटली लेवल पर फाइनस निफ्टी ने अपना लेवल टच किया ऑल टाइम है टच कर लिया अब आल टा बता रहा है कि जो एक सो पचास का लेवल है वहाँ पर एक रदूस्टन्स बैठा हुआ है वहाँ पर सावधानी रखना बहुत जरूरी है तो यहां पर भी मुझे क्या लगता है थोड़ा नीचे मिल खरीदारी कर सकते हो और एक्की सदार छेशो पचास के आसपाद मिले त तो आपको अगले कॉंट्रेक्स लेना है 22,000 पात्सो चैसो और या फिर उपर क्या गिफ्ती 24,000 जाएगा आप लोगों से क्या लोगों को लगता जाना चीए 13 जून तक जी हां मेरा टार्गेट है तेरा जून तक जुफ्ती 24,000 या पर इसके करीब करीब पहुच जाना चीए तो वह जो प्रीमियम में उस पर नजर बना करें 27 जून वाद है नोट कर लेना श्यानल को सस्क्राइबर वीडियो को लाइक करना वीडियो कैसा लगा कॉमेंट कर दि तो प्रॉफिट बराया है कि आज जिरो इरो में मुझे कमेंट आए